फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक ही होंगे। मैं हूँ सरोज यादव और मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पालक दाल की रेसिपी। पालक दाल बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिए मेरी रेसिपी से। तो चलिए हम बनाते हैं। सबसे पहले हम यहाँ लेंगे चना दाल। आप अपने फैमिली के अकॉर्डिंग चना दाल ले सकते हैं। और इसमें अच्छे से हमने दो से तीन बार वॉश कर लिया है इसे। वॉश करने के बाद हमने कुकर में डाल लिया है। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। नमक डालने के बाद हम इसमें तीन मीडियम साइज़ का टमाटर लेंगे यहाँ पे। इसमें टमाटर का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप चाहे तो काट के भी डाल सकते हैं, मैंने ऐसे खड़ा ही डाला है। और चार सीटी आने तक हम इसे बॉईल करेंगे, क्योंकि चना का दाल थोड़ा पकने में टाइम लगता है, इसलिए हम चार सीटी लगाएँगे। आप देख सकते हैं सीटी आ गया है। हमारा चार सीटी आने के बाद हम इसे निकाल लेंगे और हम चेक कर लेते हैं हमारा दाल कैसा पका हुआ है। आप देख सकते हैं चार सीटी में ये दाल अच्छे से पक चुका है। पक तो गया लेकिन गला नहीं है। अब इसे हम थोड़ा सा मैश करेंगे। आप चाहे तो दाल मथनी या फिर किसी मैसर के सहायता से इस तरह से दबा के मैश कर लीजिए इसे। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से मैश हो चुका है ये इस तरह से मैश हो गया है। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए हम कढ़ाई को गर्म कर लेते हैं और इसमें हम डालेंगे मस्टर्ड ऑयल दो चम्मच और इसमें हम एक छोटी चम्मच जीरा लगाएंगे तड़का। और इसके साथ हम डालेंगे दो तेज़पत्ता, सात से आठ लहसुन की कलियाँ ऐसे छील के बारीक काट लिया है। और चार से पाँच हमने यहाँ पे लाल मिर्च खड़ी वाली यूज किया है साबुत। और इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच अदरक घिसा हुआ और इसे हम भून लेंगे अच्छे से। लहसुन को हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। लहसुन आप देख सकते हैं हल्का ब्राउन हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे हम आधा प्याज ऐसे बारीक काट के, प्याज ज़्यादा नहीं डालेंगे हम इसमें। और यहाँ हमने पालक को लिया है, बड़ा एक कटोरा है ये पालक, और इसे मैंने धो के अच्छे से काट लिया है। अब हम इसमें पालक को डाल के पका लेंगे। पालक आप चाहे तो दाल के साथ भी बॉईल कर सकते हैं, लेकिन आप इस तरह से अगर बनाते हैं फ्राई करके तो दाल का और भी टेस्ट बढ़ जाता है। तो आप एक बार ज़रूर इसे इस तरह से ट्राई कीजिए।
इसे फ्राई करके बनाने से दाल का टेस्ट मतलब बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ मैंने पालक अच्छे से गल चुका है दो मिनट के अंदर। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच सब्ज़ी मसाला, ये बेसिक मसाला है सब्ज़ी मसाला। और यहाँ हम डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और इसमें हम अच्छे से भून लेंगे पालक के साथ। और हम ऐड करेंगे इसमें दाल। दाल और पालक अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और दाल हमारा बहुत ही गाढ़ा है अभी, और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करके हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। मिक्स करने के बाद हम इसे ढक के पकाएंगे अभी। और अब देख सकते हैं मैंने सब कुछ मिक्स कर लिया है इसमें। और अब हम इसे ढक के पकाएंगे पाँच मिनट तक दाल को। पाँच मिनट हो चुका है, अब इसे चेक कर लेते हैं हम। अब देख सकते हैं दाल और भी गल चुका है और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आ गया है। अब हम इसमें ऐड करते हैं थोड़ा सा धनिया पत्ती, फ्रेश है ये, एक चम्मच, एक बड़ा चम्मच है ये। अब हम इसे डाल लेंगे दाल के ऊपर। और इसे हम आप जैसे खाना पसंद करें, रोटी, चावल, आपको जिस तरह से खाना है आप खा सकते हैं। और ये आप कमेंट करके बताइएगा हमारा ये दाल पालक कैसा लगा। चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक आप एंजॉय कीजिए।